नमस्कार दोस्तों, आपका स्वागत है आपके अपने चैनल agriculture IQ में। तो दोस्तों, आज की इस वीडियो में हम बात करेंगे अप्रैल से लेकर जुलाई के agriculture current affairs. ये स्पेसिफिक होंगे नाबार्ड के एग्ज़ाम को मद्देनज़र रखते हुए, जो कि प्रीलिम्स का एग्ज़ाम है आपका सात तारीख को, तो ये बहुत इंपॉर्टेंट होगा। वीडियो थोड़ी सी बड़ी हो सकती है, तो आप इसको टू या थ्री टाइम्स देखेंगे तो मेमोराइज ईजिली हो जाएगा। तो चलिए शुरू करते हैं जल्दी से। तो मेरा Telegram चैनल है agriculture IQ ऑफिशियल, इसका जो पीडीएफ है और जो सारे जो लेटेस्ट अपडेट हैं वो आपको वहाँ पे मिल जाएंगे। तो बहुत इंपॉर्टेंट है, आप Telegram मस्ट ज्वाइन करिएगा। तो देखते हैं, पहला क्वेश्चन है आपका, agriculture infrastructure fund was presented on thirty July 2022, it was launched in which year. तो जो एग्रीकल्चर इंफ्रास्ट्रक्चर फंड है वो 30 जुलाई 2022 को प्रेजेंट किया गया। ये जो एग्रीकल्चर इंफ्रास्ट्रक्चर फंड है वो लॉन्च कौन से साल में हुआ है? तो आपके पास ऑप्शन है 2021, 20, 22 या फिर 19। सही आंसर है आपका 2020। 2020 और आंध्र प्रदेश ने इसमें टॉप किया था। रिसेंटली अगस्त महीने में आंध्र प्रदेश सरकार ने इसमें टॉप किया था। एक रैंकिंग है एग्रीकल्चर इंफ्रास्ट्रक्चर फंड की, जिसने सबसे अच्छा बेहतरी से इस फंड का उपयोग किया है वो है आंध्र प्रदेश। साथ ही साथ गवर्नमेंट जो ये एग्रीकल्चर इंफ्रास्ट्रक्चर फंड है ये एन एस तोमर के द्वारा दिया गया, जो कि एग्रीकल्चर मिनिस्टर है हमारे, अंडर आत्मनिर्भर भारत पैकेज, जिसमें कि क्रेडिट दिया जाता है पोस्ट हार्वेस्ट मैनेजमेंट के। जैसे कि आपको पता है कोई भी चीज़ अगर आप बना रहे हैं तो उसे अगर आप सेल कर रहे हैं तो पोस्ट हार्वेस्ट लॉस बहुत ज़्यादा होता है इंडिया में, तो उसको मिनिमाइज़ करने के लिए ये फंड बनाया गया है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, who has bagged the Sardar Patel outstanding ICAR institute award 2021। तो आपके पास ऑप्शन है आईवीआरआई, अपेडा, FCI या फिर नाम। तो जो सही आंसर है वो है आपका नाम। तो इसे Sardar Patel outstanding ICAR institute award मिला है। नाम की फुल फॉर्म क्या है? National academy of agriculture research management, जो कि 1976 में स्टार्ट हुआ था, 1976 में। नेक्स्ट है आपका centre considering extension of Pradhan Mantri Awas Yojana urban mission up to. तो इंपॉर्टेंट है ये नाबार्ड के पर्सपेक्टिव से, जो सेंटर है वो कंसिडर कर रही है, सुझाव कर रही है जो एक्सटेंशन है Pradhan Mantri Awas Yojana urban mission up to April 2023, April 2024, March 2023 या फिर मार्च 2024। तो जो सही आंसर है वो है आपका मार्च 2024। और इसे जो स्टार्ट किया गया प्रधानमंत्री आवास योजना को, वो किया गया था जून 25 2015 को। तो ये भी इम्पोर्टेंट है।
नेक्स्ट है आपका which district became first Har Ghar Jal certified district in the country. तो which district became first Har Ghar Jal certified district in the country. Option यहाँ पर थोड़ा कैंसिल कर दीजिए, इसका मैं डायरेक्ट आपको बता देता हूँ। सही है आपका बुरहानपुर, बुरहानपुर जो कि मध्य प्रदेश में है। इसके मैं ऑप्शन आपको अपडेट कर दूंगा Telegram चैनल में। नेक्स्ट है आपका centre has formed a committee on minimum support price under the chairmanship of former agriculture secretary. तो जो सेंटर है, केंद्र सरकार ने कमेटी बनाई है मिनिमम सपोर्ट प्राइस की, किसकी चेयरमैनशिप के अंदर? तो आपके पास ऑप्शन है संजय अग्रवाल, मनोज सिंह, मीना केरात या फिर संतोष केटपाल। तो जो सही आंसर है वो है आपका Sanjay Agarwal. First option is the right answer. तो ये जो कमेटी बनाई जाएगी वो सिंपली जो एग्रीकल्चर मार्केटिंग सिस्टम है उसको स्ट्रेंथन करने के लिए, मतलब पावर देने के लिए ये बनाई गई है। नेक्स्ट है आपका which government decide to rejoin Pradhan Mantri Fasal Bima Yojana. तो जो प्रधानमंत्री फसल बीमा योजना है वो अपने आप में एक फ्लैगशिप स्कीम है केंद्र सरकार की। तो ये ज़रूरी नहीं है कि जो सारी स्टेट है वो मैंडेटरी हैं, पर जिन्होंने जो ज्वाइन किया था उसमें से एक जो स्टेट है उसने छोड़ दिया था बीच में किसी कारणवश और उसने दोबारा से रीज्वाइन करने की अपील की है। तो वो कौन सी स्टेट है? हिमाचल प्रदेश, महाराष्ट्र, मध्य प्रदेश या फिर आंध्र प्रदेश। तो जो सही आंसर है वो है आंध्र प्रदेश। तो इसने 2020 में प्रधानमंत्री फसल बीमा योजना से बैकआउट कर दिया था और इसका जो रीज़न बताया जाएगा वो है आपका हायर प्रीमियम प्राइसेस। जो हायर प्रीमियम प्राइसेस के अंतर्गत इसने ये प्रधानमंत्री फसल बीमा योजना छोड़ दी थी, पर अब ये दोबारा से रीज्वाइन करना चाहता है। नेक्स्ट है आपका world mangrove day is celebrated annually on. जो वर्ल्ड मैंग्रोव डे है वो सेलिब्रेट करा जाता है एनुअली कौन सी तारीख को? तो जो सही आंसर है वो है आपका छब्बीस, छब्बीस जुलाई को ये मनाया जाता है, छब्बीस जुलाई वर्ल्ड मैंग्रोव डे। साथ ही साथ इसे international day for the conservation of mangrove ecosystem भी बोला जाता है। तो कैसे भी क्वेश्चन बन सकता है, वर्ल्ड मैंग्रोव डे से भी बन सकता है या फिर international day for conservation of mangrove ecosystem. तो दोनों चीज़ आपको याद रखनी है, सवाल कैसे भी बन सकता है। नेक्स्ट है आपका national fish farmer day is celebrated annually on. जो नेशनल फिश फार्मर डे है वो सेलिब्रेट एनुअली ऑन कौन सी तारीख को किया जाता है? तो ये है आपका टेन जुलाई, दस जुलाई को ये मनाया जाता है। और ये किसके उपलक्ष्य में मनाया जाता है? डॉक्टर हीरालाल चौधरी, जिसका जो आउटस्टैंडिंग कंट्रीब्यूशन है आपका इंड्यूस ब्रीडिंग मेजर कार्प में, उनके उपलक्ष्य में ये मनाया जाता है नेशनल फिश फार्मर डे। जैसे कि आपको नेशनल फार्मर डे पता होगा, चौधरी लाल सिंह के उपलक्ष्य में मनाया जाता है, वैसे ही ये हीरालाल चौधरी के उपलक्ष्य में मनाया जाता है national fish farmer day. Next है आपका ReNew, R E N E W partners with UNEP and SEWA to launch which project. तो ReNew partner with UNEP and SEWA to launch which product, आपके पास ऑप्शन है project Surya, project Agni, project work या फिर प्रोजेक्ट दृष्टि। तो जो सही आंसर है वो है आपका, तो इसके अंतर्गत यहाँ पर प्रोजेक्ट जो सूर्या है वो लाया गया है, प्रोजेक्ट सूर्या। सेवा का अर्थ है सेल्फ एम्प्लॉयड वुमेन एसोसिएशन, जिसमें कि थाउजेंड लो इनकम वुमेन को सेल्फ बनाया जाएगा सोलर पंप देके। तो सोलर पंप देके उनको सेल्फ अश्योरेंस बनाया जाएगा। गुजरात सरकार ने ये निकाला है प्रोजेक्ट सूर्या। नेक्स्ट है आपका Union Ministry of Fisheries Animal Husbandry and Dairy Purushottam Rupala has launched what for manure management. तो जो फिशरीज के जो मिनिस्टर हैं उन्होंने कौन सी जो प्रोजेक्ट है वो लॉन्च किया है आपका मैन्योर के जो खाद है उसका जो सही तरीके से मैनेजमेंट है वो, तो किससे इसको कह सकते हैं आप कि किससे इसके साथ पार्टनरशिप की है। तो आपके पास ऑप्शन है N D D B, Mrida limited, soil limited, Kavach limited या फिर पौधा लिमिटेड। तो जो सही आंसर है वो है आपका N D D P Mrida limited. ये अनलिस्टेड पब्लिक लिमिटेड कंपनी है कंपनीज एक्ट 2013 के अंडर, तो ये भी आप याद रखिएगा। नेक्स्ट है आपका a two days national conference of state agriculture horticulture ministers in Bangalore will be held on. जो जो टू डे नेशनल कॉन्फ्रेंस होगी स्टेट एग्रीकल्चर और हॉर्टिकल्चर मिनिस्टर की बेंगलोर में, वो कब से कब तक होगी? तो जो सही आंसर है वो है आपका 14 से 15 जुलाई 2022। 14 से 15 जुलाई 2022 को ये रखी जाएगी। इसका जो मेन उद्देश्य होगा कि प्रमोट करना ट्रेड और marketing of agriculture produce for getting better prices of agriculture commodities to farmer. जो बेटर प्राइस मिल सके फार्मर्स को, उसको जो प्रमोट करना है ट्रेड और मार्केटिंग के जरिए, तो ये टू डे कॉन्फ्रेंस करी जाएगी 14 से 15 जुलाई 2022 को। नेक्स्ट है आपका Prime Minister Narendra Modi address a natural farming conclave through video conferencing at. तो प्राइम मिनिस्टर नरेंद्र मोदी के द्वारा एक नेचुरल फार्मिंग कॉन्क्लेव रखी जाएगी किस जगह में? वीडियो कॉन्फ्रेंसिंग के द्वारा। दिल्ली, लखनऊ, सूरत या फिर कानपुर। तो जो सही आंसर है वो है आपका सूरत में ये रखी जाएगी।
Surat is the right answer. Next है, which state has top the ranking of state for the implementation of national food security act. तो ये रिसेंट डाटा के अकॉर्डिंग ये दिया जाएगा। तो कौन सी स्टेट है, कौन सा राज्य है जिसने कि सर्वप्रथम स्थान ग्रहण किया है for implementation of national food security act. आपके पास ऑप्शन है उड़ीसा, मध्य प्रदेश, सिक्किम या महाराष्ट्र। सही आंसर है आपका उत्तर प्रदेश, वो उड़ीसा। सही आंसर है, माफ़ कीजिएगा, आपका उड़ीसा यहाँ पर सही आंसर है। उसके बाद है आपका यूपी, सेकंड नंबर पे यूपी, देन आंध्र प्रदेश। और ये जो दिया जाएगा ये union food and consumer affair minister के द्वारा दिया जाएगा। और अगर इसी क्वेश्चन में अगर घुमा दिया जाए कि स्पेशल कैटेगरी में, स्पेशल कैटेगरी में कौन सा राज्य सर्वप्रथम आया है, तो वो है आपका त्रिपुरा। तो सारी चीज़ें आप याद रखिए। अगर सिंपल ऐसी एज इट इज़ क्वेश्चन आया तो आपका सही आंसर है उड़ीसा, देन आपका यूपी, देन आपका आंध्र प्रदेश, और स्पेशल कैटेगरी में अगर पूछा जाए तो वो है आपका Tripura is the right answer. Next है आपका department of food and public distribution will organise a national conference on food and nutritional security in. तो ये कहाँ किया जाएगा? ये है आपका दिल्ली में ये किया जाएगा। याद रखिए जो इससे पहले वाला क्वेश्चन था ये दोनों अलग-अलग हैं, एक सूरत में की जाएगी और एक दिल्ली में की जाएगी, तो दोनों को मिक्स मत कर दीजिएगा, ढंग से आप इसको तैयार करिएगा। नेक्स्ट है आपका India's largest floating solar plant commission in which state? Odisha, Madhya Pradesh, Telangana या फिर महाराष्ट्र। सही आंसर है आपका Telangana. Telangana is the right answer. और ये 100 मेगावाट का फ्लोटिंग सोलर पावर प्रोजेक्ट होगा, 100 मेगावाट। नेक्स्ट है आपका which ministry launch the purple revolution in 2016। जैसे कि आपको पता है, आपने पढ़ते आ रहे हैं एग्रीकल्चर की क्लास से कि गोल्डन रिवॉल्यूशन, राउंड रिवॉल्यूशन बहुत सारे हैं, पर एक पर्पल रिवॉल्यूशन भी आया है 2016 में। तो इसको विच मिनिस्ट्री, कौन सी मंत्रालय इसे लॉन्च करेगा? Ministry of commerce, ministry of agriculture, ministry of science and tech और मिनिस्ट्री ऑफ टेक्सटाइल। तो याद रखिए, ज़रूरी नहीं है कोई भी चीज़ और रिवॉल्यूशन है अगर एग्रीकल्चर से जुड़ा है तो एग्रीकल्चर इसका सही आंसर हो जाएगा। तो ये गलत है, एग्रीकल्चर यहाँ पे नहीं आएगा। सही आंसर है मिनिस्ट्री ऑफ साइंस और टेक के द्वारा ये लॉन्च किया गया है। तो मिनिस्ट्री ऑफ एग्रीकल्चर नहीं आएगा इसमें, ministry of science and tech. और जो पर्पल रिवॉल्यूशन है ये डिनोट करता है लेवेंडर। लेवेंडर जैसे कि आपको पता है, आपने परफ्यूम वगैरह यूज़ किया होगा, या जो उसकी खुशबू है बहुत ही अच्छी होती है, और इससे हम बहुत ही ज़्यादा इनकम गेन कर सकते हैं अगर इसका प्रोडक्शन करे तो। तो पर्पल रिवॉल्यूशन ये है आपका लेवेंडर से 2016 में लॉन्च किया गया गया। किस मंत्रालय से किया गया है? यह है ministry of science and tech. Next है आपका which state bags first prize in national MSME award 2022। तो कौन सा राज्य ने पहला स्थान प्राप्त किया है national micro small and medium enterprise award 2022 सूक्ष्म लघु उद्योग में, सूक्ष्म लघु और मध्यम उद्योग में? मध्य प्रदेश, महाराष्ट्र, उड़ीसा या फिर हिमाचल प्रदेश। सही आंसर है आपका उड़ीसा। तो उड़ीसा नवीन पटनायक जी की सरकार के द्वारा ये फर्स्ट प्राइज मिला है। नेक्स्ट है आपका the theme of world MSME day. तो, तो थीम पूछा है वर्ल्ड एमएसएमई डे का, resilience and rebuilding MSME for sustainable development, resilience and culture management for the development या फिर heritage environment for the development. सही है आपका resilience and build and rebuilding MSMEs for sustainable development. Next है आपका world food day was marked by the UN general assembly in. जो वर्ल्ड फूड डे है वो यूएन जनरल असेंबली के द्वारा मार्क किया गया था कौन से ईयर के लिए? 2018, 2017, 2016 या फिर 2022। तो जो सही आंसर है वो है आपका 2018। और ये जो वर्ल्ड फूड डे है वो मनाया कब जाता है ये भी आपको पता होना चाहिए, 7 जून को, सेवेंथ जून। नेक्स्ट है आपका the theme for national conference on millet 2022। Recently आपको पता होगा जो फूड इनसिक्योरिटी हुई है पूरे वर्ल्ड में यूक्रेन और रशिया के युद्ध के कारण, तो हमारे जो मंत्री हैं और मोदी जी ने भी कहा है कि मिलेट को ज़्यादा प्रोत्साहन देना चाहिए कि जो मिलेट है वो सुपर फूड होगा, फ्यूचर का सुपर फूड। तो मिलेट के लिए इम्पॉर्टेंट क्वेश्चन बन सकता है क्योंकि मिलेट इस साल चर्चाओं में रहा, तो इसी से सवाल मैंने लिया है। Theme for national conference on millet 2022 is. तो थीम पूछी है मिलेट 2022 नेशनल कॉन्फ्रेंस की, food and population, food in our nation, biodiversity, one who serve, the future super food for India. तो जो सही आंसर है वो है आपका the future super food for India, important हो गया है। नेक्स्ट है आपका PM Modi on 28 May 2022 inaugurate the world first nano urea liquid plant by IFFCO at. तो ये आपको बताना है, जो सही आंसर है वो है आपका गुजरात में कालल, कालल या फिर कोलल में ये स्टार्ट किया गया है। और इफ़को एक एडिशनल मैन्युफैक्चरिंग फैसिलिटी भी स्टार्ट करेगा इसके प्रोडक्शन के लिए। नेक्स्ट है आपका Who has launched country's first agri land price index? तो कंट्री का first agriculture land price index किसने लॉन्च किया है? I am Ahmedabad, Mumbai, Kanpur या फिर दिल्ली। तो सही आंसर है आपका I am Ahmedabad. और ये किसकी पार्टनरशिप में कर रहा है? Indian agri land market place S farms India. Indian agri land market place S farms India, इन्होंने पार्टनरशिप की है आपका I am Ahmedabad के। नेक्स्ट है आपका recently who among the following inaugurate the O N D C NABARD grand hackathon. तो किसके द्वारा आपकी इनॉग्रेशन हुआ है O N D C NABARD grand hackathon की? तो निर्मला सीतारमन, पीयूष गोयल, नितिन गडकरी या फिर निशित प्रमनिक। तो जो सही आंसर है वो है आपका पीयूष गोयल जी के द्वारा ये स्टार्ट किया गया है हैकाथॉन। नेक्स्ट है आपका recently first India animal health summit 2022 was held in which of the following cities. तो जो सही आंसर है वो आया है आपका न्यू दिल्ली। न्यू दिल्ली ने इंडिया की फर्स्ट एनिमल हेल्थ समिट 2022 घोषित की थी। नेक्स्ट है आपका coffee board of India sign an MOU with which of the following regarding breeding of climate resilience variety. जो कॉफ़ी बोर्ड ऑफ इंडिया है उन्होंने एमओयू किसके साथ साझा किया था ताकि breeding of climate resilience varieties की जाए? IIS Bangalore, Indian Institute of Science Bangalore, ISRO, IIT Bombay या फिर आईआईटी मद्रास। जो सही आंसर है आपका वो है इसरो। ये भी रॉन्ग, ये भी रॉन्ग, सही आंसर है आपका इसरो के साथ ये डील की गई है, एमओयू साइन किया गया है। नेक्स्ट है आपका Jammu and Kashmir sign an agreement with which of the following state to boost saffron cultivation and other temperate crops. तो जम्मू एंड कश्मीर के द्वारा एग्रीमेंट साइन किया गया था किस राज्य से ताकि वो जो सेफ्रॉन कल्टीवेशन है और अदर टेम्परेट जो क्रॉप्स हैं उसको एक बूस्ट मिल सके। तो सिक्किम, आसाम, अरुणाचल प्रदेश और मणिपुर। सही आंसर है आपका सिक्किम। आप यहाँ पर कमेंट में ज़रूर बताइए कि जो सेफ्रॉन है, सेफ्रॉन इसकी फैमिली क्या है। इंपॉर्टेंट है क्वेश्चन, कई बार पूछा गया है, सेफ्रॉन की फैमिली क्या है। साथ ही साथ जम्मू कश्मीर में इसका जो प्रोडक्शन है वो बहुत ज़्यादा होता है सेफ्रॉन, और इसी को आगे बढ़ाते हुए ताकि दूसरे राज्य भी इसका जो प्रोडक्शन है वो कर सकें, तो सिक्किम के साथ ये यहाँ पर एग्रीमेंट किया गया है, क्योंकि समहाउ जम्मू और कश्मीर और सिक्किम का जो क्लाइमेट है वो मेल खाता है, तो बूस्ट करने के लिए और प्रोडक्शन में इसकी हेल्प मिलेगी। तो सिक्किम के साथ ये जम्मू कश्मीर ने एग्रीमेंट किया गया है सेफ्रॉन के कल्टीवेशन के लिए।
नेक्स्ट है आपका recently Syngenta India has partner with which of the following institute to launch the biodiversity sensor project. तो सिंगेंटा इंडिया ने किसके साथ रिसेंटली पार्टनर किया है ताकि वो बायोडाइवर्सिटी सेंसर प्रोजेक्ट लॉन्च कर सकें? तो जो सही आंसर है वो है आईआईटी रोपर। आईआईटी रोपर के साथ ये पार्टनरशिप की गई है। नेक्स्ट है आपका which of the following state government and the United Nation Development Programme has announced data in climate resilience agriculture partnership. तो आपके पास ऑप्शन है आंध्र प्रदेश, तेलंगाना, गुजरात या फिर मध्य प्रदेश। सही आंसर है आपका Telangana. Telangana is the right answer. Next है आपका fortieth edition of Hunar Haat is being held at. ये NABARD के पेपर में पहले भी आ चुका है। हुनर हाट बेसिकली जो वेवर्स है हमारे, उनके जो प्रोत्साहन है या फिर उनको बूस्ट करने के लिए हुनर हाट का जो उद्घाटन है, समापन है, वो किया जाता है। और इसका जो चालीसवां संस्करण है, एडिशन है हुनर हाट का, वो कहाँ किया गया है? आंध्र प्रदेश, तेलंगाना, गुजरात या फिर मुंबई। तो सही आंसर है आपका गुजरात। गुजरात में ये किया गया है हुनर हाट। नेक्स्ट है आपका PMFME scheme will be implemented over a period of 5 years from 2021 to 2025 with an outlay of. तो इसका आपको ये आउटले बताना है 2021 से 2025 तक ये PMFME scheme implement की जाएगी। तो इसका जो आउटले है वो कितना है? तो जो सही आंसर है वो है आपका 10,000 crore. 10,000 crore is the right answer. Next है आपका APEDA agriculture process export development authority in association with the Indian Trade Promotion Organisation in organising Asia's biggest international food and hospitality fair Aahar 2022 at. तो अपेडा ने जो एसोसिएशन है ITPO के साथ एशिया का biggest international food and hospitality fair launch कर रहा है कहाँ पे? सूरत, दिल्ली, मुंबई या फिर कानपुर। तो सही आंसर है आपका मुंबई में ये किया जाएगा। नेक्स्ट है आपका export of agriculture products from India surpass the United State dollar में आपको ये बतानी है राशि for the first time during the financial year 2021-2022। जो एक्सपोर्ट है एग्रीकल्चर प्रोडक्ट्स के वो रिकॉर्ड तोड़ गए हैं, तो आपको बताने हैं वो कितने गए हैं, उनकी मूल्य कितना है। तो सही आंसर है आपका 50 बिलियन, 50 बिलियन डॉलर ने इसको सरपास किया है, एक्सपोर्ट इतना हुआ है इंडिया का।
नेक्स्ट है Who has stopped imports of agriculture products from India, citing a failure to issue certificates of analysis causing worry among cereal exporter? तो किस यहाँ पर देश ने इंपोर्ट लेने से मना कर दिया था इंडिया से because of certificates of analysis issue cereal exporter में? तो अमेरिका, इंग्लैंड, ब्रिटेन, इंडोनेशिया। तो जो सही आंसर है वो है आपका इंडोनेशिया। नेक्स्ट है आपका the first portable solar rooftop system in India has been inaugurated at Andhra Pradesh, Gujarat, Madhya Pradesh या फिर सिक्किम। सही है आपका Gujarat. Gujarat is the right answer. Next है आपका Haryana agriculture minister J P Dalal launch the portal of Mukhyamantri Bagwani Bima Yojana with an initial corpus of. तो हरियाणा के एग्रीकल्चर मिनिस्टर ने एक पोर्टल लॉन्च किया है मुख्यमंत्री बागवानी बीमा योजना। इसका जो इनिशियल कॉर्पस है वो कितना है? टेन करोड़, ट्वेंटी करोड़, फोर्टी करोड़ या फिर फिफ्टी करोड़। सही आंसर है आपका टेन करोड़। नेक्स्ट है आपका national agriculture market e NAM, a pan India online trading portal has completed six years on April fourteen twenty twenty two. ये जो फ्लैगशिप प्रोग्राम है वो लॉन्च पीएम मोदी के द्वारा कब किया गया था? तो आपको वैसे ही पता चल रहा है कि छः साल जब कंप्लीट हो गए हैं तो इसका जो सही आंसर है वो होगा वो होगा आपका 2016। क्वेश्चन उल्टा भी बन सकता है कि जो नेशनल एग्रीकल्चर ई में जो ई नाम है वो pan India online trading portal है उसने कंप्लीटेड सिक्स ईयर्स कब किए थे, तो ये वाला नहीं आएगा। तो ऐसे भी क्वेश्चन बन सकता है, तो दोनों सिरे से आप तैयार ही क्वेश्चन कैसे भी आ सकता है। नेक्स्ट है आपका union government has announce the formation of cotton council of India under the chairmanship of renowned veteran cotton man. तो यूनियन गवर्नमेंट के द्वारा अनाउंस किया है कि एक कॉटन काउंसिल ऑफ इंडिया बनाई जाएगी, किसके चेयरमैनशिप के अंदर? सुरेश भाई कोटक, विनोदा कांबली, आर ए शंकर या फिर ऋतुराज कंबोज। सही आंसर है आपका सुरेश भाई कोटक के द्वारा ये बनाई जाएगी। नेक्स्ट है आपका चारा बिजाई योजना। ये एक स्कीम है launch to provide financial assistant of rupees ten thousand per acre up to ten acre to farmer cultivating and supplying fodder to gaushalas. तो चारा बिजाई योजना है तो ये किस किस राज्य की सरकार के द्वारा ये लॉन्च किया गया है, जिसमें कि फाइनेंशियल असिस्टेंट दी जाएगी टेन थाउजेंड पर पर एकड़, ताकि वो फार्मर कल्टीवेटिंग तो कर पाए और साथ ही साथ फॉडर भी दे पाए गौशाला को। उत्तर प्रदेश, हरियाणा, राजस्थान या फिर गुजरात। सही आंसर है ये आपका हरियाणा की सरकार के द्वारा ये लाया गया है।
नेक्स्ट है आपका this year Food and Agriculture Organization will celebrated World Bee Day through a virtual event under the theme. तो पहले तो आपको पता होना चाहिए वर्ल्ड बी डे मनाया कब जाता है, ये है आपका 20 मई, 20 मई को। अब अगर थीम की बात करें तो थीम ये है आपके पास चार ऑप्शन। सही आंसर है आपका Bees engage celebrating the diversity of bees and bee keeping system. Fourth option is the right answer. Next है आपका who has received the 2022 World Food Prize from the World Food Prize Foundation. तो इंपॉर्टेंट है, वेरी वेरी मच इंपॉर्टेंट है और आने के पूरे पूरे चांसेस हैं। सिंथिया रोजनवेग, पीटर ग्लैंड, रिचर्ड वॉल्डवाजी या समंथा मर्केल। सही आंसर है आपका सिंथिया रोजनवेग। तो सिंथिया रोजनवेग नासा की एक रिसर्चर हैं जिन्होंने क्लाइमेट चेंज को देख के ये बोला कि एग्रीकल्चर जो है वो लगभग 10-20 साल में कैसा होगा और क्लाइमेट की वजह से क्या-क्या चेंजेस आएंगे। तो इसके ऊपर उन्होंने रिसर्च की थी, जिसके लिए उन्हें 2022 का वर्ल्ड फूड प्राइज़ मिला। और वर्ल्ड फूड प्राइज़ में आपको एक साइटेशन दी जाती है, डिप्लोमा, स्कल्पचर, और आपको राशि दी जाती है ढाई लाख डॉलर, जो कि आप रफली कह सकते हैं 1.9 करोड़ या फिर 2 करोड़ भी आप कह सकते हैं। तो इतनी राशि दी गई सिंथिया रोजनवीक को। नेक्स्ट है आपका ग्लोबल फूड पॉलिसी रिपोर्ट, ये पब्लिश कौन करता है? ग्लोबल फूड पॉलिसी रिपोर्ट ये पब्लिश कौन सा संगठन करता है? NABARD, World Food Organization, International Food Policy Research Institute या फिर वर्ल्ड इकोनॉमिक फोरम। सही आंसर है आपका International Food Policy Research Institute. और ये जो रिसेंटली इन न्यूज़ में इसलिए आया है क्योंकि International Food Policy Research Institute के द्वारा ये कहा गया है कि जो इंडिया का फूड प्रोडक्शन है वो ड्रॉप होगा 16% 2030 तक, जिससे कि मिलियंस और जो लाइफ है वो खतरे में आ जाएगी। तो आप कह सकते हैं कि फूड शॉर्टेज एक अहम मुद्दा है, तो इसके लिए कुछ करना ज़रूरी है सरकार को। नेक्स्ट है आपका एमपीडा, जो कि Marine Product Export Development Authority है, उन्होंने सी फूड एक्सपोर्टर के साथ एक कौन सा संस्करण का लॉन्च करेगी India's International Sea Food Show in Kolkata. तो simply India International Sea Food Show Kolkata में होगा, आयोजित होगा। ये इसका कौन सा संस्करण है? तो अब बाईसवां, इक्कीसवां, तेईसवां या फिर चौबीसवां। सही आंसर है आपका तेईसवां, तेईसवां ये संस्करण होगा। नेक्स्ट है आपका which bank has signed an MOU with Food Corporation of India to provide Ultima salary package. तो किस बैंक ने साइन किया है MOU, memorandum of understanding with Food Corporation of India to provide Ultima salary package? SBI, Bajaj Assurance, ICICI या फिर एक्सिस बैंक। सही आंसर है आपका एक्सिस बैंक।
तो कुछ इंपॉर्टेंट चीज़ें देख लेते हैं। छत्तीसगढ़ जो गवर्नमेंट है वो सेटअप करेगी rural industrial park in the state. In the first year of the project there will be 300 such park. This move aim to strengthen the rural economy and make the Gauthan, जो कैटल शेड है, a centre of livelihood. The project will be launched on Gandhi Jayanti 2 अक्टूबर को। और जो पहला ऐसा पार्क है वो कुलगांव में आयोजित होगा या फिर बनाया जाएगा, छत्तीसगढ़ में ही कुलगांव में, Kanker district which has been named Gandhi Gram. तो इम्पॉर्टेंट है ये, मैंने एम, एम सी क्यू की जगह थियोरेटिकल आपको बोला है। तो ये थे आपके अप्रैल से आपके लगभग लगभग अगस्त के मिड तक आपके agriculture current affairs बहुत चुने हुए हैं और इम्पॉर्टेंट है, और ये कहीं ना कहीं आपकी मदद करेंगे नाबार्ड में या फिर स्टेट गवर्नमेंट एग्ज़ाम में, जिसमें कि एग्रीकल्चर पोर्शन पूछा जाएगा और जो अपकमिंग आपका AFO आएगा। तो इम्पॉर्टेंट है, इसको ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करिएगा और बताइएगा कि कैसी आपको लगी वीडियो। और साथ ही साथ मैंने आपको क्वेश्चन पूछा है कि सेफ्रॉन की फैमिली क्या है। आज के लिए इतना ही। Thanks for listening, have a great day.